ऐसी बहुत सी सीक्वल फिल्में हैं जिसमें अक्सर एक्ट्रेस को रिप्लेस कर दिया जाता है, बट तब इतना फील नहीं होता, लेकिन मेल एक्टर का रिप्लेसमेंट यहाँ थोड़ा सा खलता है। trailer review करेंगे Bunty aur Babli 2। बहुत सारे कॉमेडी सिचुएशंस और कुछ पंचेस के कारण ये ट्रेलर काफी हद तक एंटरटेनिंग लग रहा है। 2005 की Bunty aur Babli एक हिट फिल्म रही थी जिसमें Rani Mukherjee के साथ अभिषेक बच्चन नजर आए थे और पुलिस के किरदार में अमिताभ बच्चन ने कमर कसी थी। लेकिन इसके सीक्वल में अभिषेक बच्चन को रिप्लेस किया गया है Saif ali khan द्वारा और Saif ali khan रोल को जस्टिफाई भी करते दिख रहे हैं। लेकिन अभिषेक बच्चन क्योंकि 2005 वाली Bunty aur Babli का हिस्सा थे और अभी फिल्म इंडस्ट्री में वो कार्यरत हैं, यानी फिल्में कर रहे हैं, तो फिर उनकी कमी यहाँ थोड़ी खलती है। हालांकि मेकर्स ने शुरू में इस रोल के लिए अभिषेक बच्चन को ही अप्रोच किया था, बट चीज़ें मन मुताबिक ना हो पाने के कारण अभिषेक की जगह फिल्म में Saif ali khan ने जगह बना ली। दूसरा रिप्लेसमेंट जो हुआ है वो है अमिताभ बच्चन का। तो वो रिप्लेसमेंट इतना खलता नहीं, जिसके दो कारण हैं। एक तो पुलिस के किरदार में Pankaj Tripathi नजर आते हैं, जिनका आजकल परचम लहरा रहा है फिल्मों में। फिल्म में वो टमाटर की तरह यूज़ किए जा रहे हैं और अभी तक तो ये टमाटर सब्जी को स्वादिष्ट बनाने में कामयाब भी रहा है। दूसरा कि ऐसा कहा जा सकता है कि 15 साल के अंतराल में अमिताभ बच्चन रिटायर हो गए हों पुलिस महकमे से, बट अभिषेक बच्चन का होना फिल्म को और रियल बनाता। एनीवेज, तो 3 मिनट 11 सेकंड का ट्रेलर थोड़ा अवधि में ज़्यादा तो है, बट एंटरटेनिंग होने के कारण इतना फील नहीं होता। 2005 के Bunty aur Babli अब एक आम साधारण सा जीवन बिता रहे हैं, उनका एक बेटा भी है, लेकिन इसी बीच पुलिस उन्हें फिर से गिरफ्तार कर लेती है किसी चोरी को लेकर जो उन्होंने की ही नहीं, क्योंकि ये चोरी बंटी बबली नाम से एक नई चोरों की जोड़ी ने किया था। अब अपने नाम को गलत इस्तेमाल होते देख पुलिस ओरिजिनल बंटी बबली को कन्विंस करती है कि तुम उन्हें पकड़ने में हमारी मदद करो, और फिर ये ओरिजिनल बंटी बबली नकली बंटी बबली को पुलिस के साथ पकड़वाने में लग जाते होंगे। लेकिन क्योंकि एक सीन में ओरिजिनल और डुप्लीकेट दोनों बंटी बबली साथ में डांस कर रहे हैं, तो मे बी कि ओरिजिनल बंटी बबली ने मिलके किसी बड़ी चोरी को अंजाम देने के लिए नकली बंटी बबली को प्लांट किया हो। खैर उतना आगे नहीं जाएंगे, बट ट्रेलर में इतना सब बता दिया जाता है, फिर इंसान कहानी जानने के लिए अपना दिमाग दौड़ाना शुरू कर देता है। ट्रेलर में Siddhant Chaturvedi और शर्वरी की जोड़ी देखने को मिलती है। शर्वरी ने प्यार का पंचनामा, बाजीराव मस्तानी और सोनू के टीटू की स्वीटी में असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर काम किया है और अब one of the lead role निभाने वाली हैं। दरअसल शर्वरी महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर जोशी की ग्रैंड डॉटर हैं। ट्रेलर में उनका भी प्रशंसनीय काम देखने को मिलता है। Siddhant Chaturvedi एक ब्रिलियंट एक्टर हैं एंड I guess कि उनके द्वारा भी कुछ अच्छा देखने को जरूर मिलेगा। ट्रेलर में असरानी को भी देखा जा सकता है और असरानी की कॉमिक टाइमिंग आज भी लाजवाब है। इस ट्रेलर भर में ढेर सारा मेकअप वर्क देखने को मिल जाता है, जहां ये दोनों जोड़ियां चोरी करने जाते हैं, उनका गेटअप चेंज मिलता है और फिलहाल वो गेटअप देखने में ठीक लग रहे हैं। कॉमेडी पंचेस थोड़े और बेहतर हो सकते थे। ये इसलिए कह रहा हूं कि ट्रेलर में सबसे अच्छे कॉमेडी पंचेस को दिखाया जाता है और यहाँ कुछ एक वन लाइनर छोड़ दिया जाए तो बहुत ज़्यादा कुछ नहीं देखने को मिला है।
Saif Ali khan के पहले सीन में निकला पेट, पता चलता है कि अंदर कुछ यूज किया गया है मोटा दिखने के लिए। ऑब्वियसली कुछ डाला ही होगा पेट में, बट वो फील नहीं होना चाहिए। सेकेंडली, Saif ali khan का ही एक dialogue the original Bunty Babli is coming back में थोड़ा फेक एक्सेंट फील होता है। बाकी सिचुएशनल कॉमेडी कई जगह पर हंसाने में कामयाब रहती है। बैकग्राउंड म्यूजिक में Bunty aur Babli के थीम म्यूजिक का इस्तेमाल किया गया है। खैर, अच्छी बात यह है कि फिल्में अब वापस थिएटर में रिलीज होनी शुरू हो चुकी हैं, तो अब वापस आप बड़े पर्दे का मजा ले सकेंगे। ये फिल्म रिलीज होगी 19 नवंबर को। Have a nice day.